आदतन बदमाशों पर सतत निगाह रखते हुए अपराधियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश आला अधिकारियों से सभी थाना प्रभारी को प्राप्त हुए हैं, जिस पर अमल करते हुए दिनांक 20 अक्टूबर को मुखबिर पर सूचना मिलते ही सुपेला पुलिस द्वारा तत्काल बलराम चौक सुपेला से बब्बू अली एवं मटन मार्केट सुपेला से संतोष यादव को घेराबंदी कर पकड़ा गया है। आरोपी गणों के कब्जे से एक एक लोहे का धारदार चाकू जब्त किया गया। आरोपी बब्बू अली एवं संतोष यादव को 23 अक्टूबर को गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड में durg जेल भेजा गया।
पुलिस की लगातार अभी चुनाव के संबंध में पेट्रोलिंग चल रही है और आचार संहिता लगा हुआ है। इस संबंध में लगातार पुलिस की जो बल है वो पेट्रोलिंग कर रही है सभी एरिया में। जो बदमाश लोग हैं, निगरानी शुदा लोग हैं, उनकी लगातार चेकिंग चल रही है और जो असामाजिकता फैलाते हुए लोग हैं उनके खिलाफ में कार्रवाई भी चल रही है। इसी तारतम्य में कल पुलिस को सूचना मिली कि दो अलग अलग जगहों पर दो व्यक्ति, एक संतोष यादव और एक बब्बू अली करके, ये लोग अपने पास में धारदार हथियार रखे आने जाने वाले लोगों को दहशतगर्दी फैला रहे हैं, डरा धमका रहे हैं कि सूचना पर पुलिस की एक टीम बनाई गई जो सतर्कता बरतते हुए दोनों आरोपियों को हथियार के साथ हिरासत में ले ले लिए और पूछताछ करने पर हथियार के संबंध में कोई कागज़ वगैरह नहीं था। उनके पास धारदार चाकू टाइप के चाकू और जो तब्बल होता है उस तरीके की चीज़ें बरामद हुई हैं। दोनों ही आरोपी के विरुद्ध में पच्चीस सत्ताईस आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर माननीय न्यायालय प्रस्तुत किया गया है।